कक्षा छः और सात गणित की कार्यपुस्तिका प्रवाह, उसमें आपके OCR आधारित आकलन दे रखा है आपके पेज नंबर अट्ठासी पे, एटी एट पे ये आकलन दे रखा है, तो इसका उत्तर अपन इसमें देखने वाले हैं। और इससे पहले जितने भी कार्यपत्रक हैं आपके वो सभी के उत्तर आपको मिल जाएंगे पीडीएफ के रूप में ऐप के ऊपर। और आपको कौन सा कार्यपत्रक करना है आप मुझे व्हाट्सअप मैसेज कर देना या फिर इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखा है प्लेलिस्ट का, तो उसमें सारे वीडियो आपको मिल जाएंगे। तो आइए देख लेते हैं इसका कार्यपत्रक नंबर जो सड़सठ है, सिक्सटी सेवन, उसके बाद में OCR आधारित आकलन पत्र। इसमें आपको कुछ प्रश्न पूछे जाएंगे, ये परीक्षा भी होती है इसकी, तो उसमें आपके ये प्रश्न पूछे जाएंगे। पहला क्वेश्चन है कि मोहन कुमार ने दीपावली पर पहले दिन 500 दीपक, दूसरे दिन 1250, तीसरे दिन ये 2250 दीपक बेचे थे। यदि शुरुआत में उसके पास 5000 दीपक थे तो अब उसके पास कितने दीपक शेष बचे? बहुत ही अच्छा सवाल है ये। हम क्या करेंगे इसमें, पहले उसके पास 5000 दीपक थे, पहले दिन 500 बेचे, दूसरे दिन 1250, तीसरे दिन 2250। अब उसके पास कितने बचे वो बताना है। तो पहले क्या करेंगे, जो तीनों दिन बेचे उनकी जोड़ करेंगे, तो ये 2250, 1250 और 500, इन तीनों की जोड़ कर लेंगे। जीरो, पाँच और पाँच दस का जीरो हासिल का एक, और फिर अगले नेक्स्ट चार और एक पाँच और पाँच दस का जीरो हासिल का एक, तीन और एक चार हो जाएगा। अब चार हज़ार तो उसने बेच दी, पहले उसके कितने थे, पाँच हज़ार थे, तो पाँच हज़ार में से चार हज़ार को घटा लेंगे, अपना उत्तर आ जाएगा। पाँच हज़ार में से चार हज़ार जाएगा तो कितना हज़ार बचेगा, एक हज़ार बचेगा। तो इसका उत्तर हो जाएगा एक हज़ार दीपक, जो कि आपके सेकंड ऑप्शन में दे रखा है। दूसरा क्वेश्चन देखो, राजन अपनी दुकान पर गया और उसे 625 कमीज़ें डिब्बों में पैक करनी है। अगर एक डिब्बे में 25 कमीज़ें आती हैं तो उसे कितने डिब्बों की ज़रूरत पड़ेगी? ऐसा सवाल आए तो आपको भाग करना पड़ेगा। हम क्या करेंगे, 625 में 25 का भाग देंगे। ये 625 है, इसमें भाग देंगे 25 का, तो 25 से कम 25, 25 दूनी 50 आ जाएगा। कितने बचेंगे, दो और एक बारह हो जाएंगे, ऊपर से उतरेंगे पाँच। पच्चीस का भाग 125 में पाँच बार जाएगा, तो कितने डिब्बों की आवश्यकता पड़ेगी आपको, 25 डिब्बों की आवश्यकता पड़ेगी। कितनी बार भाग है, 25 बार, तो 25 डिब्बों की आवश्यकता पड़ेगी। तो इसका उत्तर हो जाएगा 25 डब्बे, तीसरे ऑप्शन में दे रखा है। एक क्वेश्चन मैं पूछता हूँ, उसका उत्तर कमेंट करके बताना कि अगर एक किलोमीटर में आपको पूछे कि कितने मीटर होते हैं, एक किलोमीटर में कितने मीटर होते हैं, तो इसका उत्तर कमेंट करके बताना। देखें अगला क्वेश्चन है इसका तीसरा। यदि तीसरे क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि 8726 में अंक आठ और सात के स्थानीय मान का गुणनफल लिखना है, तो आठ का स्थानीय मान कितना हो जाएगा, आठ लिख के तीन जीरो लगाएंगे क्योंकि तीन अंक है तो, तो ये हो जाएगा आठ का स्थानीय मान आठ हज़ार। छः का स्थानीय मान छः इकाई पे तो छः होगा, तो आठ को छः से गुणा करेंगे, आठ छः अड़तालीस और तीन जीरो और लगा लेंगे, तो कितने हज़ार हो जाएगा इसके, अड़तालीस हज़ार इसका आंसर होगा, जो कि तीसरे उत्तर में दे रखा है।
चौथा क्वेश्चन, आठ कॉपियों का मूल्य बत्तीस रुपये है, तो आपको ऐसे दो सौ कॉपियों का मूल्य ज्ञात करना है। तो पहले हम क्या करेंगे, एक कॉपी का मूल्य ज्ञात कर लेंगे, एक कॉपी का कितना आता है। तो आठ कॉपियों का बत्तीस रुपये, तो एक कॉपी का कितना होगा, बत्तीस में हम आठ का भाग दे देंगे, तो आठ चौक बत्तीस होते हैं। तो एक कॉपी कितने रुपए की, चार रुपये की। ऐसे हमें कितनी कॉपियाँ लानी है, दो सौ कॉपियाँ लानी है। तो हम क्या करेंगे, दो सौ को चार से गुणा करेंगे, चार दूनी आठ, तो ये आठ सौ रुपये हो जाएंगे। तो आठ सौ रुपये, हज़ार रुपये, छः सौ चालीस और छः सौ रुपये, इसका उत्तर हो जाएगा आठ सौ रुपये। अगला क्वेश्चन आपके ये पांचवा, पांचवें क्वेश्चन में ये बताना है कि छत्तीस का गुणनखंड नहीं है, यानी कि किसका भाग छत्तीस में नहीं जाता है। तो बारह के पहाड़ में तो छत्तीस आते हैं, अठारह के पहाड़ में भी छत्तीस आते हैं और छः के पहाड़ में भी छत्तीस आते हैं, लेकिन पाँच के पहाड़ में छत्तीस नहीं आते। तो अपना उत्तर क्या हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। तो जिसका भाग नहीं जाता वो उसका गुणनखंड नहीं होगा। ऐसे इसमें बताना है कि कौन सा सात का गुणज है। तो गुणज का मतलब उसके पहाड़े में आने वाली संख्या। तो सात के पहाड़े में कौन सी संख्या आती है, सत्ताईस नहीं आती है, अठारह नहीं आती है, सत्रह इसमें नहीं आते हैं, इक्कीस आते हैं। तो सात या इक्कीस होते तो इसका उत्तर हो जाएगा तीसरा, सात या इक्कीस। फिर क्वेश्चन नंबर सात है जिसमें आपको सार्व गुणनखंड लिखना है। यह बताना है कि बीस किस किस के पहाड़े में आते हैं वो लिखना है। तो बीस को हम क्या क्या लिख सकते हैं, बीस को लिख सकते हैं एक इंटू बीस। क्या लिखेंगे बीस को, बीस को लिखेंगे हम यहाँ पे एक इंटू बीस। और दो के पहाड़े में आते हैं बीस दस बार में, चार के पहाड़े में आते हैं पाँच बार में, और पाँच के पहाड़े में आते हैं चार बार में। लेकिन ये ऊपर वाले सेम ही तो इसको हम हटा देंगे। तो कौन कौन सी संख्या आएगी, एक तो एक आएगा, एक दो आएगा, चार आएगा, पाँच, दस और बीस। एक दो चार पाँच दस बीस, एक दो चार पाँच दस बीस आपके फर्स्ट ऑप्शन में दे रखा है। तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका पहला उत्तर। फिर अगली संख्या आपकी ये, इसमें अगला सवाल है आठवां, निम्नलिखित संख्याओं में कौन सी संख्या नौ से पूर्णतः विभाजित होगी। तो नौ से विभाजित होने के लिए इनकी जोड़ में नौ का भाग जाना चाहिए। तो इनको जोड़ करके देखेंगे, इसमें नौ का भाग जाता है तो वो संख्या नौ से विभाजित भी होगी। तो छः और पाँच ग्यारह और जीरो ग्यारह, ग्यारह और नौ कितने हो जाएंगे, बीस हो जाएंगे। बीस में नौ का भाग नहीं जाता है तो इस संख्या में भी नौ का भाग नहीं जाएगा। इसको जोड़ के देखते हैं, छः और चार दस और पाँच पंद्रह, पंद्रह में नौ का भाग नहीं जाता है तो इस संख्या में भी नौ का भाग नहीं जाएगा। ये चार और पाँच नौ, नौ और तीन बारह और छः अठारह, अठारह में नौ का भाग जाता है, नौ दूनी अठारह होते हैं तो इस संख्या में भी नौ का भाग जाएगा। तो अपना उत्तर क्या हो जाएगा, पाँच हज़ार चार सौ छत्तीस। फिर इसको चेक करने की ज़रूरत नहीं है। अगला क्वेश्चन है, संख्या ये दे रखी है, दो छः नौ ज़ीरो, यहाँ पे आपको भरना है अंक और तीन ज़ीरो। तो यहाँ पे आपको रिक्त स्थान में कौन सा अंक भरे ताकि वो छः से विभाजित हो जाए। अब छः से विभाजित होने का मतलब उसमें दो का भाग भी जाता है, उसमें तीन का भाग भी जाता है। तो दो के लिए तो चेक करते हैं कि लास्ट में ज़ीरो होना चाहिए और तीन के लिए चेक करते हैं कि उनकी जोड़ में तीन का भाग जाना चाहिए। तो जोड़ कर लेते हैं, अगर कितना कम पड़े फिर वो लिख देंगे इसमें। नौ और छः कितने होते हैं? पंद्रह। ये जोड़ेंगे हम इसमें नौ प्लस छः कितने हो जाएंगे? पंद्रह प्लस तीन प्लस जीरो। तो नौ और छः पंद्रह और तीन अठारह हो जाएंगे। अठारह में क्या जोड़ेंगे? ज़ीरो तो अठारह ही होगा ये। तो अठारह तो पहले से आ रहे हैं। अब और क्या जोड़ें? तो अठारह में या तो आप छः जोड़ दो या फिर इसमें ज़ीरो जोड़ दो। ज़ीरो तो है नहीं, तो तीन के पहाड़े में आने वाली संख्या जोड़ देंगे तो छः जोड़ेंगे। तो अठारह और छः कितने हो जाएंगे? चौबीस हो जाएंगे। चौबीस में तीन का भाग जाएगा तो उसमें छः का भाग भी जाएगा। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे? यहाँ पे छः लिखेंगे। अगर छः लिखोगे तो उसमें दो का और तीन का दोनों का जाएगा, तो उसमें छः का भाग भी जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दसवां, निम्नलिखित में से कौन सी संख्या दो टू सेवेंटी नाइन का एक गुणनखंड है? यानी कि किसके बारे में टू सेवेंटी नाइन आते हैं? सत्ताईस। तो पहले इसमें छः को देखते हैं, छः में दो का और तीन का भाग जाना चाहिए, तो इसमें लास्ट में नौ है तो इसमें दो का भाग नहीं जाएगा, तो छः का भाग भी नहीं जाएगा। नौ के लिए अंकों को जोड़ के देखते हैं, तो दो प्लस सात प्लस नौ, दो प्लस सात प्लस नौ, दो और सात नौ हो जाएंगे, नौ और नौ अठारह हो जाएंगे। अठारह में नौ का भाग जाता है दो बार, तो इस संख्या में भी यानी कि टू सेवेंटी नाइन में भी नौ से विभाजित होगी। इसका उत्तर क्या हो जाएगा? नौ। तो इस प्रकार से आपको गुणनखंड, गुणज और भाजकता के नियम वगैरह अच्छे प्रकार से समझने हैं ताकि आपको आगे की जो आठवीं क्लास होगी उसमें बोर्ड परीक्षा में आप अच्छे नंबर प्राप्त कर सकेंगे। तो ये था आपके कार्यपत्रक जो सड़सठ के बाद में पेज नंबर अट्ठासी पे दे रखा है, OCR आधारित आकलन, वो वाला आकलन पत्र है जो आपकी परीक्षा भी होगी इसकी, तो उसमें पूछे जाएंगे क्वेश्चन ऐसे ही। आगे के जो वीडियो आपको मिल जाएंगे इस वीडियो के नीचे, उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और ऐप को डाउनलोड कर लेना। मिलते हैं आपको अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत।